हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड्स चलिए बनाते हैं भिंडी की फिर से एक नई रेसिपी। तो यहाँ मैंने लिया है 500 ग्राम भिंडी और उसे इस तरह से कट कर लिया है। पहले अच्छी तरह से धो लेना है फ्रेंड्स, उसके बाद ही कट करना है। तो इस तरह से कट कर लेना है, ना बहुत ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा। तो चलिए अब चलते हैं चूल्हे की तरफ। तो एक कढ़ाई लेंगे और इसे अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। और जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो उसके बाद इसमें डालेंगे राई दाना और इसे अच्छी तरह से चटकने देंगे। तो जब ये चटक जाए अच्छी तरह से तब इसमें हम भिंडी को ऐड करेंगे और इसे बिना ढके अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेना है हमें भुजिया के जैसे। तो जैसे भिंडी का भुजिया बनाते हैं ना कुरकुरा, बस उसी के जैसे इसे बनाना है हमें। तो इसे ढकेंगे बिल्कुल भी नहीं, नहीं तो क्या होगा कि ये लसलसा हो जाएगा और ये अच्छा नहीं बनेगा, इसलिए इसे ऐसे ही बिना ढके ही पकाना है हमें फ्रेंड्स। और बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। तो देखिए यहाँ पे भिंडी लगभग आधा पक चुका है, फिफ्टी परसेंट। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक और साथ में ही डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए। उसके बाद इसमें जाएगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर। बस अब कुछ भी नहीं डालना है, ऐसे ही बीच बीच में चलाते हुए इसे अच्छी तरह से भून लेना है। जैसे कि भिंडी का भुजिया बनता है बस उसी तरह से इसे भून लेना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसे पकाते हुए लगभग दस मिनट और हो गए हैं। तो बस आपको जब लगे ये कुरकुरा हो गया है तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह से देखिए बहुत ही अच्छा सा भुजिया बनकर रेडी हुआ है ये। तो इसी तरह से बना कर निकाल लेना है इसे। तो चलिए अब चलते हैं अगला प्रोसेस की तरफ। तो सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल और तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाए तब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच मेथी दाना और इसे अच्छी तरह से क्रैकल होने देंगे। इस तरह से थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं ताकि ये जले ना। तो देखिए जब इसका कलर चेंज हो जाए और चटकना बंद हो जाए तब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा करी पत्ता, आठ से दस। इसे मिक्स कर लेंगे। और जब इस तरह का जब कलर आ जाए, ये अच्छी तरह से चटक जाए, तब इसमें कुछ मसाला ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए, और इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच बेसन और एक चम्मच डालेंगे अदरक और लहसुन मिर्च का दरदरा पेस्ट।
और इसे मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा पानी डालकर ताकि जो मसाला है वो जले ना। बस इस तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये मिक्स हो गया है और बेसन जो है वो अच्छी तरह से भुना गया है मसाला के साथ ही। तो बस इस स्टेज पे इसमें हम ऐड करेंगे छाछ। अगर आपके घर में छाछ है तो आप वो डालिए, अगर नहीं है तो दही को अच्छी तरह से मथ लीजिए या फिर ग्राइंडर जार में चला लीजिए, फिर उसको आप ऐड कर सकते हैं इसमें। इसी के साथ ही इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। और नमक डालने के बाद इसे लगातार चलाते रहेंगे। चलाना हमें बंद नहीं करना है, क्योंकि क्या होता है कि दही या छाछ कुछ भी अगर आप इन सभी का रेसिपी अगर बना रहे हैं और उसे इस तरह से चलाना बंद कर देंगे तो ये फट जाता है और रेसिपी जो है वो बहुत ही बेकार बनता है, अच्छा नहीं बनता, ख़राब हो जाता है। इसलिए हमें चलाते ही रहना चाहिए। और चलाते हुए देखिए इसका कलर कितना अच्छा चेंज हो गया है। और जब उबाल आने लगे उसके बाद भी इसे 10 मिनट तक अच्छी तरह से उबलने देना है हाई फ्लेम पे। तो ये देखिए जो बेसन हमने डाला था एक चम्मच, उसकी वजह से ये हल्का सा गाढ़ा हो जाएगा। तो 10 मिनट जब हो जाए उसके बाद इसमें हम भिंडी को भी ऐड कर देंगे और इसे 4 से 5 मिनट और उबलने देंगे ताकि जो भिंडी है वो अच्छी तरह से माठा के साथ मिक्स हो जाए। सॉरी, छाछ के साथ हम लोग माठा बोलते हैं। तो बस ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और 4 से 5 मिनट और इसे उबलने देना है। तो ये उबलते हुए 5 मिनट हो गया है। अब गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपके यहाँ इस रेसिपी को क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम लोग इसे भिंडी वाला कढ़ी बोलते हैं। तो बस अब इसे गर्मा गर्म इस तरह से सर्व करेंगे। और सच में फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा रेसिपी है और यूनिक भी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत ही चटपटा रेसिपी है फ्रेंड्स, खाने में बहुत मज़ा आता है। तो हम लोग तो इसे बनाते रहते हैं, आप भी एक बार बनाकर ट्राई करिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और अपनी फैमिली वालों को खिलाइए, उन्हें भी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। और तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।